नमस्कार दोस्तों, मैं rakeshbhardwaj एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल YPB NEWS पर। दोस्तों हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर शंकर दयाल जी। वैसे तो इनकी इतनी बड़ी कोई पहचान नहीं है, लेकिन आज कैमरे पे आने का मेन कारण क्या रहा, जब भी आपने देखा होगा नवीन जयहिंद के साथ जो है, नवीन जयहिंद जी के साथ हमेशा जो है कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहते हैं। और ये जो पूरा का पूरा वाक्य जो हुआ आप लोगों ने देखा, नर्सिंग जो डॉक्यूमेंट भर्ती के अंदर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहे थे, उस दौरान जो मामला हुआ था, तब से लेकर आज तक कहीं भी प्रोटेक्ट करने की बात हो, शंकर दयाल जी को सबसे आगे देखा जाता है। डॉक्टर साहब, क्या लगता है आपको जिस तरीके से जो मामला हुआ नर्सिंग भर्ती डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, उसके अंदर हमने देखा दोनों तरफ से, एक तरफ से कहीं जो है उकसाने की कोशिश की गई या फिर जो भी मामला रहा, कहीं ना कहीं नवीन जयहिंद जी का हाथ उठाना जो है कहाँ तक वाजिब आप समझते हैं?
पहले तो मैं आपका चैनल का और आपके दर्शकों का धन्यवाद करता हूँ, नमस्कार करता हूँ। और जो ये नर्सिंग मामला है, नर्सिंग की जो ज्वाइन जो लेटर की वेरिफिकेशन थी, इसमें नवीन जयहिंद जी बिल्कुल सब सब साफ दिख रहा है वीडियो में। नवीन जयहिंद जी एंटर करते हैं, गेट में एंटर करते हैं, तानाशाह मुख्यमंत्री का तानाशाह कर्मचारी वहाँ से चिल्ला रहा है। उसका चिल्लाने का मतलब क्या है? वो एक ड्यूटी कर रहा है, जनता का सेवक है, जनता की समस्याएं का सॉल्यूशन करने के लिए है वो, लेकिन वो चिल्ला रहा है। और फिर ऊपर से सत्तर साल के बुजुर्ग पे, सोचिए इस बात को, सत्तर साल के बुजुर्ग पे वो धक्के मारता है और उसको अपमानित करता है। हमारे माँ बाप पे, हमारे बुजुर्गों पे कोई इस तरीके से तानाशाह तरीके से इस तरीके से धक्के मारे, कौन सहन कर लेगा? आप सहन कर लोगे पत्र?
तो डॉक्टर साहब ये नहीं हो सकता थी कि कहीं ना कहीं बीच बचाव भी किया जा सकता था, हाथ उठाना जो है क्या वाजिब था नवीन जयहिंद जी का?
हाथ उठाने की बात नहीं थी, वो हाथ उठाना नहीं था, वो सबक था। समझिए इस बात को, वो सबक था, सबक दिया है कि आपका मतलब ही नहीं बनता। वो इतना कह सकता था कि ये मेरी अथॉरिटी नहीं है, आप ऊपर अथॉरिटी पे बात कर लीजिए इसके लिए, उसका यही बनता था ना। हाथ उठाने का क्या मतलब? दोनों सलब से थप्पड़ चले। ऊपर से नवीन जयहिंद जी ने, आपने उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी होगी नवीन जयहिंद जी की, उसने कहा है कि मेरी अधिकारी से कोई वो नहीं है, अगर उनको गलत लगा तो आप मीडिया के सामने मेरे को दस थप्पड़ मार लो, पंद्रह थप्पड़ मार लो, मेरी तो सरकार से है। हरियाणा बेरोजगारी में नंबर वन पे चला हुआ है, और आप फिर क्या कह रहे हो कि हरियाणा वालों को जगह नहीं है, बाहर वालों को जगह है। हरियाणा एक, हरियाणवी एक, नारा तो ये है, लेकिन हरियाणा तो एक है, नौकरी एक भी नहीं। किस बात का वो चला रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है।
तो क्या लगता आपको जिस तरीके से आपने कहा कि सबक को सिखाना जरूरी था, क्या ऐसे कर्मचारियों के ऊपर आपकी माने तो क्या आगे भी नवीन जयहिंद जी इसी तरीके से जवाब देंगे?
देखो, करना तो चाहिए सरकार को, सबक सिखाना चाहिए सरकार को कि इस तरीके से जनता के साथ ऐसे पेश ना आए। और जब माँ बाप के सामने अगर ऐसा होता है तो खून खोल जाता है, किसका नहीं खोलता जी।
अच्छा डॉक्टर साहब, आपसे एक और बात पूछना चाहूँगा, जिस तरीके से नवीन जैन जी जो है हर वर्ग की आज आवाज़ बने हैं, उसके बाद आज कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं नवीन जैन जी भलाई जो है यहाँ पे हमारे बीच में नहीं है, जेल के अंदर हो, लेकिन चारों तरफ से एक चिंगारी सी उठी नवीन जैन के समर्थन में, हर तरफ से लोगों को देखा जा रहा है, तो क्या उस आवाज़ को कहीं दबाने की कोशिश की जा रही थी?
देखो, आप ये कह रहे हो कि नवीन जैन जी यहाँ नहीं है, मैं कहता हूँ कि नवीन जी यहाँ पे हैं। आज पूरे हरियाणा में लाखों हजारों कार्य लोगों के बीच में को क्या कह रहे हैं, मैं भी नवीन जयहिंद। आज नवीन जयहिंद नाम नहीं रहा, नवीन जयहिंद एक सोच बन चुका है। एक कहते हैं ना कि शरीर में समा गया, हर किसी में समा गया, क्योंकि इस सरकार का तानाशाह रवैया जिस प्रकार अंग्रेज प्रताड़ित करते थे उस प्रकार ये तानाशाह सरकार इस जनता को प्रताड़ित कर रही है। और उसमें एक चिराग बनकर आया था, एक हीरा बन के आया था हमारा भाई नवीन जैन। और उसको क्या सोच रही है सरकार के पिंजरे में बंद कर लेंगे। शेर पिंजरे में बंद नहीं होया कर दे। किसने देख लिया रे शेर पिंजरे में? जंगल का राजा सुना होगा ना, जंगल का राजा शेर होया करे।
अच्छा, नवीन जैन जी के मैं बात करूं, जिस तरीके से पूरा का पूरा मामला हुआ ये तो रहा, और आज कहीं ना कहीं जो है पीजीआई के जो मामला था उसके अंदर जो है नवीन जैन जी को बेल भी मिल चुकी है, लेकिन साथ ही साथ जो है पेरावर की ज़मीन को लेके एक मुद्दा उठा था, ब्राह्मणों की ज़मीन, उसके अंदर भी नवीन जैन जी के ऊपर केस लगे हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
डॉक्टर सांसद अरविंद शर्मा की मैं बात करूं या फिर मैं मुख्यमंत्री की बात करूं, बार बार दावे आ रहे हैं, लगातार जो है दावे करते जा रहे हैं कि वो ज़मीन ब्राह्मणों की है।
हम्म।
क्या इस समय नवीन जैन जी के ऊपर वो केस की फाइल भी ओपन करना कि एक तरफ तो ब्राह्मणों को ज़मीन देने की बात की जा रही है और दूसरी तरफ जो है ब्राह्मणों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है?
देखो, ये जनता अब जाग चुकी है, ब्राह्मण समाज अब जाग चुका है। वो जमीन किसी ना तो नवीन जैन जी, वो हजारों फरसाधारियों ने अपनी वहां पे प्रेजेंस देकर फरसे लहराकर वो कह दिया था कि ये कब्जा ले लिया है। और उस टाइम ब्राह्मणों ने कहा था कि ब्राह्मण बौद्धे को नहीं योद्धा हैं, अपना हक अलग में हाथ देख ले लेंगे। यह बात उस टाइम मुख्यमंत्री ने कहा कि ये जमीन ब्राह्मणों की है, और फिर केस का क्या मतलब रहे, मारी चीज मारे पे केस और मारे पे शान, ऐसा नहीं होया करता। ये ब्राह्मण समाज जाग चुका है, अगर अब भी नहीं जागेगा तो नु क्या करें, सोंदे तो जगा ले, दड़ मारे नहीं जगाया जाया करता। ये सीधी सबके सामने आईना है कि वो क्या है भाई, सरकार किस तरीके से षड्यंत्र में फंसाने का काम कर रही है, कि कितने पुराने केस, कावड़ यात्रा, भाईचारा यात्रा, कावड़ लेना गुनाह हो गया, भोले की भक्ति करना गुनाह हो गया के? ऐसा नहीं होता। जनता सब समझती है, जनता के सामने सब कुछ है कि सरकार क्या चाह रही है।
देखा था एक आवाज़ पे जो है नवीन जयहिंद के लिए हजारों की भीड़ आ गई थी, आगे किस तरीके से आप क्या रणनीति तैयार करें?
देखो, रणनीति की तो बात है, उन्होंने स्पष्ट कह रखे है कि भोलेनाथ करानिया है, जो भोलेनाथ ने मंजूर होगा वो होगा। अभी भोलेनाथ ने नू कह रखा है, वो आप भी सुनोगे, पुरानी वीडियो सुनते होगे कि मेरा काम जगान का है, जाग जाओ, ये सरकार किसी के नहीं होती। अगर भाई मैंने वोट गिर दी मेरी होगी ना, जब लग आप जागोगे नहीं तो यह सरकार किसी की नहीं, अगली सरकार आओगी वह फिर पीड़न करेगी, अगली आओगी वह पीड़न करेगी, वो इस तब उंडा करेंगे। तो नवीन जैन जी ने सीधे हिसाब कह रखा कि जाग जाओ और तानाशाह सरकार हो उसके खिलाफ लड़ना सीख लो, लड़ने के लिए सड़क पर उतरना सीख लो। अब ट्विटर फेसबुक तक काम नहीं चलेगा, ट्रेंडिंग तक सड़क पर उतरना पड़ेगा, अपने हक की लड़ाई खुद लड़नी पड़ेगी, चाहे रोजगार की बात हो, चाहे अब यहाँ पे थी मकान गिराए जान लग रहे थे, दलितों के मकान गिराए जान लग रहे थे, ग्यारह बजे नवीन जयहिंद पहुंचा। अरे सोचनी चाहिए, रोटी कपड़ा मकान सरकार की जिम्मेवारी हो और वह रोटी भी खोसे, कपड़े भी खोसे, मकान भी खोसे, सारा सौदा सड़क पर ले दिया। तो इस प्रकार उन्होंने लड़ा, नवीन जैन जी के साथ कंधे से कंधा मिला कर लड़ा, तो वो है आज मकान। तो इसलिए कि नवीन जैन जी ने कहा आगे का भोलेनाथ डिसाइड करेंगे, अपना जागना सीख लो, उनका काम जगाना है ये।
तो दोस्तों ये थे हमारे साथ जो है डॉक्टर शंकर जी, लगातार जो है नवीन जयहिंद जी के साथ आप इनको देखते रहते हो एक समर्थक के रूप में, और या फिर कहें कि इनकी भावनाएं जुड़ी हुई है, लेकिन हर वक्त जो है नवीन जयहिंद जी के साथ कंधा से कंधा मिलाकर जुड़े रहते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि युवा है और युवाओं के विचार युवाओं के बीच जो है पहुंचना बहुत ज़रूरी होता है। धन्यवाद।
जय हो।